नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। आज जिस लेक्चर को हम लोग लेने जा रहे हैं, उस लेक्चर को आप किसी विशेष धर्म के साथ में जोड़कर ना देखें, उसको कंपेयर ना करें। अगर आपने किसी विशेष धर्म के साथ में जोड़कर देखा तो आपका देखने का नजरिया जो है वो एक तरफा हो जाएगा। इसीलिए आप बुद्धिजीवी हैं, आपके अंदर धैर्य है, सोचने और समझने की शक्ति है, इसीलिए आज के इस लेक्चर को आप समाज में एक ट्रांसफॉर्म के तौर पर देख सकते हैं। अगर आपने किसी विशेष धर्म के साथ जोड़ लिया तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो काफी हद तक चेंज हो सकता है। इस लेक्चर को लेने का जो अहम मुद्दा है वो ये है कि समाज के अंदर छिपे हुए कई चेहरे ऐसे होते हैं जिनको पहचानना आवश्यक होता है आपके लिए और आपके फैमिली मेंबर्स के लिए। फ्यूचर के अंदर ऐसी घटना घटित ना हो, उसके लिए आज इस घटना को, आज इस पूरी स्टोरी को जो है वो आपके सामने लेकर आ रहे हैं। आज जिस स्टोरी के बारे में बात कर रहे हैं उसका टाइटल ही है अजमेर 92। जैसा कि इसके अंदर 92 एक न्यूमेरिक टर्म जुड़ी हुई है, ये 1992 की एक घटना के बारे में जिक्र करती है। इस पर एक फिल्म जो है वो बनने जा रही है और इससे पहले भी कई फिल्में जैसे जो है बन चुकी है। जैसे हम लोग केरला स्टोरी की बात करें, वो भी बनी थी, बहुत सारा विरोध जो है उसके लिए हुआ था और एक वैसी ही फिल्म जो है वापस से बनने जा रही है और वो है अजमेर 92। ये फिल्म फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई को रिलीज होने वाली है, लेकिन उससे पहले ही काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो चुकी है। आजकल फिल्मों के लिए यह भी ट्रेंड हो चुका है कि जब तक कोई कंट्रोवर्सी क्रिएट ना हो तब तक वो फिल्म जो है वो सक्सेस नहीं होती है। इस फिल्म को लेकर दरगाह जो कमेटी है उसके अध्यक्ष, उसके सदस्य, उन्होंने ये कहा कि ये फिल्म जब रिलीज हो उससे पहले हमको दिखाई जाए और इसके तथ्यों के बारे में बताया जाए। उसके बाद में अगर कोई इसमें ऐसा कोई डिस्प्यूटेड मैटर होता है तो वहां से उसको हटाया जाए। तो ये मामला जो है वो अभी चल रहा है, क्योंकि इस फिल्म और जिस पर इस फिल्म को फिल्माया गया है, जिस संप्रदाय पर, चिश्ती संप्रदाय पर, उस पर कोई भी आंच ना आए, इसीलिए इस फिल्म पर बहुत सारा विवाद जो है वो क्रिएट हो गया है। तो अजमेर 92 ये स्टोरी क्या है, इस पर हम लोग आगे बढ़े उससे पहले ये बहुत बड़ा स्कैंडल हुआ अजमेर के अंदर और उस समय 1992 के अंदर पूरा राजस्थान इससे कांप उठा था। ऐसा कहा जाता है कि अजमेर के अंदर उन्नीस सौ बानवे का जो वर्ष था, वो एक ब्लैक ईयर के तौर पर देखा जाता है। उस समय ये जो सेक्स स्कैंडल है, ये देश का सबसे बड़ा सेक्स स्कैंडल जो है वो कहला है, जिसमें सौ से ज़्यादा जो लड़कियाँ थी वो इसका शिकार हुई और बहुत सारी लड़कियों ने सुसाइड किया था। यहाँ तक कि जब भी कोई लड़का अपनी शादी के लिए लड़की देखने जाता तो पहले उस फ़ोटो से वो मैच करता कि कहीं ये लड़की जो है उनमें से तो नहीं है। उसकी कंफर्मेशन के बाद ही वो हामी भरता था। इतना बड़ा स्कैंडल ये हो चुका था। यहाँ तक कि बहुत सारे जो पेरेंट्स थे, उन्होंने स्टेट जो है वो चेंज कर दिया था। तो ये स्कैंडल क्या है, इसके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे कि स्कैंडल इतना ज़्यादा जो है वो डरावना क्यों है। केरला स्टोरी जो है वो मूवी रिलीज़ हुई, उसके बारे में मैंने आप लोग को बताया कि वो भी काफ़ी कंट्रोवर्शियल रही और उसके बाद में अब जो है वो अजमेर 92 एक फ़िल्म जो है वो रिलीज़ होने जा रही है। तो उलेमा ए हिंद, इनकी डिमांड है कि जब ये फ़िल्म रिलीज़ हो, उससे पहले जो है इनको दिखाई जाए ताकि इसमें कोई प्रॉब्लम वाली कोई बात हो तो उसको वहाँ से कट किया जा सके। इस फ़िल्म को जो है वो डायरेक्ट किया है पुष्पेंद्र सिंह के द्वारा और भी कई इसके अंदर स्टार्स हैं जिनको इसके अंदर शामिल किया गया है अजमेर 92 के अंदर। चलिए ज़्यादा सस्पेंस क्रिएट ना करते हुए हम लोग इस स्टोरी की तरफ़ चलते हैं। और रिसेंटली न्यूज़पेपर के अंदर ये आया है कि जो दरगाह कमेटी है, दरगाह शरीफ, वो जो है इस फ़िल्म को रिलीज़ होने से पहले देखेगी। क्योंकि चिश्ती संप्रदाय अपने आप में एक ऐसा संप्रदाय रहा है, रेपुटेड संप्रदाय रहा है, अपने आप में बहुत काबिलियत जो है रखता है, इसलिए कोई भी बात जो है वो इधर उधर ना हो जाए। भारत के अंदर उत्तर पश्चिमी नॉर्थ वेस्ट के अंदर एक स्टेट है जिसका नाम है राजस्थान, और राजस्थान के सेंटर के अंदर एक डिस्ट्रिक्ट है जो है अजमेर। अजमेर के अंदर ही एक स्कूल है, सोफिया स्कूल, कहानी वहाँ से शुरू होती है। इस पूरी स्टोरी के अंदर दो जो है वो किरदार हैं। जैसे एक तरफ़ हम लोग देखेंगे कि पूरा का पूरा चिश्ती संप्रदाय और उससे जुड़े लोग हैं, और उसके अंदर केवल मुस्लिम ही नहीं, हिंदू भी शामिल हैं। ये जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ, इसके अंदर केवल हिंदू ही नहीं, मुस्लिम भी शामिल हैं, और दूसरी तरफ़ सोफिया स्कूल की गर्ल्स और दूसरी स्कूल की गर्ल्स जो है वो भी इसके अंदर शामिल है। शुरुआत करते हैं हम लोग। ये जो फ़ोटो आप लोग देख रहे हैं, यह है फारूक चिश्ती। फारूक चिश्ती जो है वो उसी संप्रदाय से रिलेट करता है, लेकिन इन्होंने जो है वो बेसिकली दरगाह के अंदर अपनी सेवाएँ दी थी। ये पहला व्यक्ति ऐसा हुआ था जिसने दरगाह में अपनी सेवाएँ ना देकर पॉलिटिक्स को ज्वाइन किया। फारूक चिश्ती जो है वो यूथ कांग्रेस जो विंग है इसका अध्यक्ष बनता है।
और उपाध्यक्ष जो है वो नफीस चिश्ती बनता है। और इसके अंदर जो तीसरा किरदार आप लोग देख रहे हैं वो है सैयद अनवर चिश्ती, जो कि जॉइंट सेक्रेटरी जो है, सचिव, वो बनता है। लेकिन एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पर इनकी पोस्ट जो है वो इतनी बड़ी नहीं थी, लेकिन जिस बैकग्राउंड से आते थे वो बैकग्राउंड इतना मजबूत था कि इनको कोई भी कार्य करने में, कोई भी काम करने में दिक्कत नहीं होती थी। यहां तक कि ये लोग इस अजमेर शहर के अंदर इतनी जबरदस्त तरीके से अपने काम को अंजाम दिया करते थे कि किसी का खौफ ही नहीं है। कहते हैं कि तफरी किया करते थे अजमेर के अंदर। बिगड़ेल बच्चे जो होते हैं ना, उनकी कैटेगरी के अंदर ये आते थे। बच्चे तो कहना ही गलत है। तो फारूक चिश्ती जो कि अध्यक्ष था, नफीस चिश्ती जो कि उपाध्यक्ष था, और ये जो है अनवर चिश्ती, ये क्या था? सेक्रेटरी था। कहानी शुरू होती है इस सोफिया स्कूल से। सोफिया स्कूल रेपुटेड स्कूल जो है वो मानी जाती है, और उस समय 90s के अंदर, 1990 के दशक के अंदर सोफिया स्कूल सबसे टॉप मोस्ट स्कूल मानी जाती थी पूरे भारत के अंदर ही, सबसे बेहतरीन गर्ल्स स्कूल। सोफिया स्कूल के अंदर बारहवीं क्लास में पढ़ने वाली एक लड़की एक दिन अपने दोस्त ये कहती है कि मुझे जो है वो गैस का कनेक्शन चाहिए, और गैस का कनेक्शन उस समय काफी मुश्किल से मिला करता था, कुछ अप्रोच वगैरह लगानी पड़ती थी, उसके बाद में ये गैस कनेक्शन मिला करता था। तो बारहवीं में पढ़ने वाली एक लड़की ने अपने दोस्त से ये कहा कि मुझे गैस कनेक्शन चाहिए। वो दोस्त जो था वो बेसिकली फारूक चिश्ती को जाना करता था। उसने कहा कि मैं तुम्हें एक आदमी से मिलवाऊंगा, ये जो आदमी है ये तुम्हें आसानी से गैस कनेक्शन दिलवा सकता है। जब ये लड़की और लड़का फारूक चिश्ती के पास में पहुंचते हैं तो फारूक चिश्ती जो है वो हामी भरता है और ये कहता है कि हम तुम्हें गैस कनेक्शन ही नहीं, इसके साथ में पॉलिटिक्स जो है उसके लिए भी ऑफर करते हैं। ये लड़की जो थी इस चीज में इंटरेस्ट थी कि आगे जाकर वो पॉलिटिकल वर्क करे। तो ये जो फारूक चिश्ती है इस लड़की को भेजता है सैयद अनवर चिश्ती के पास में। सैयद अनवर चिश्ती जो कि सेक्रेटरी था वो इस लड़की की फोटो लेता है और ये कहता है कि इस फोटो को गैस कनेक्शन के फॉर्म में लगाना है। गैस कनेक्शन का फॉर्म भरवाया जाता है और उस लड़की को कुछ दिनों बाद में जो है वो गैस कनेक्शन मिल भी जाता है। ये जो व्यक्ति है सैयद अनवर चिश्ती, इसकी कहानी मैं आप लोगों को और भी आगे बताऊंगा।
ये लड़की वापस से अपने स्कूल चली जाती है और स्कूल में जाने के बाद कुछ दिन बाद ही एक गाड़ी जो है, वैन, वो सोफिया स्कूल के बाहर आके रुकती है। जब वो वैन आके रुकती है उस लड़की के पास में तो वो लड़की ये देखती है कि जो फारूक चिश्ती है, उसके जो दोस्त हैं, वो उस वैन के अंदर बैठे हैं और कह रहे हैं कि हम जो है तुम्हें आगे छोड़ देंगे। वो लड़की उसमें बैठ जाती है वैन के अंदर और वैन में बैठने के बाद वो वैन जो है वो पहुँच जाती है फारूक चिश्ती के फार्म हाउस पर। फार्म हाउस पर पहुँचने के बाद लड़की जो है वो ये कहती है कि आप मुझे ये कहाँ पर ले आए हैं। उसने बहुत जो है वो कोशिश की, लेकिन कोई जवाब नहीं मिलता है। इसके बाद में फारूक चिश्ती जो है वो उस लड़की के साथ में रेप करता है, गलत काम करता है। और यही नहीं, फारूक चिश्ती ही नहीं, और भी कई लोग जो है जो कि फारूक चिश्ती की ही शक्ल में थे, वो भी उस लड़की के साथ में गलत करते हैं। मैं गलत शब्द का इसलिए यूज़ ले रहा हूँ क्योंकि जब ये लेक्चर रिलीज़ होगा तो उसके कुछ समय बाद में यहाँ पर जो है ऑटोमेटिक यूट्यूब की तरफ़ से एक बीप जो है वो लग जाएगी, इसलिए मैं इस शब्द को काम में ले रहा हूँ। अगर वो शब्द मैं काम में लूँगा तो यहाँ पर बार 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 में जो है आपको एक बीप जो है वो सुनाई देगी। ये लड़की जब इस पूरे काम का शिकार होती है तो वापस से वो स्कूल जाती है। स्कूल के जाने के बाद कुछ दिनों बाद वापस ही फिर से उस घटना को दोहराया जाता है और घटना को दोहराए जाने के बाद उस लड़की को वापस से फारूक चिश्ती के पास में ला जाता है। वो फारूक चिश्ती और उसके कई दोस्त जो हैं वो उस लड़के से वापस से गलत काम जो है वो करते हैं। अब ये सिलसिला जो है वो थमता नहीं है। जब उस लड़की का दूसरी बार जब रेप होता है, उस समय उसकी जो फ़ोटोज़ हैं वो ले ली जाती हैं और फ़ोटोज़ के थ्रू उसको ब्लैकमेल किया जाता है और ये कहा जाता है कि अगर तो यहाँ पर दूसरी लड़की नहीं लेके आई तो हम ये फ़ोटो जो है वो तेरे आस पड़ोस में बांट देंगे। सोशल मीडिया का इतना क्रेज नहीं था था ही नहीं, तो आस पड़ोस में जो है वो बांट देंगे, तेरी बदनामी होगी। वो लड़की मजबूर हो जाती है अपने किसी सहेली को वहाँ पर लाने के लिए। ये सिलसिला जो है वो शुरू हो जाता है। एक लड़की नहीं, बहुत सारी लड़कियाँ जो हैं वो अपनी दोस्तों को वहाँ पर लेके आती हैं इस दबाव में कि कहीं नहीं ये फ़ोटो जो है वो रिलीज़ ना हो जाए। और फारूक चिश्ती और फारूक चिश्ती जैसे कई चेहरे जो है वो इन लड़कियों को अपना शिकार बनाते हैं, अपनी हवस का शिकार बनाते हैं। लड़कियाँ बहुत परेशान थी क्योंकि समाज के अंदर ऐसे घिनौने चेहरे होते हैं जो समाज में रहते हैं लेकिन चेहरा सामने नहीं आता है। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों से कहा था कि ये लेक्चर जो है वो आपके लिए और आपकी फैमिली के मेंबर्स के लिए काफी जो है वो अच्छा होने वाला है, ताकि भविष्य के अंदर ऐसी घटना अगर किसी के साथ में घटित होती है तो वो आसानी से उस घटना को बता सके।
तो ये सिलसिला जो है वो धीरे धीरे बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है। लड़कियाँ जो है वो आती रहती हैं सोफिया स्कूल की, ठीक है। अब क्या होता है कि जब उनकी फ़ोटो वगैरह जो है वो लैब में जाती हैं तो पहले क्या होता था, केमिकल से उनको साफ़ करके उनको क्लियर किया जाता था और एक रील जो है वो हुआ करती थी। फ़ोटो स्टूडियो के अंदर ये देखा जाता है कि बहुत सारी फ़ोटो जो है वहाँ पर आ रही हैं। शुरुआत में तो जो कुछ फ़ोटोज़ आती थी, जो उन लड़की की ली गई थी, वो फारूक चिश्ती के पास में पहुँच जाती है, लेकिन जब तादाद बढ़ जाती है तो स्टूडियो के अंदर वहाँ पर जो काम करने वाले लड़के थे, वो देखते हैं कि यार ये तो बहुत सारी फ़ोटोज़ आ रही है, उनको इस काम में मज़ा आने लगा कि यार फ़ोटोज़ काफ़ी सारी आ रही हैं। वो क्या किया करते थे कि इस फ़ोटो की कॉपी कर लिया करते थे। एक फ़ोटो की कॉपी जो है पहुँचती थी फारूक चिश्ती के पास में और दूसरी कॉपी वो अपने पास में रख लिया करते थे। वो जो स्टूडियो के अंदर, फ़ोटो स्टूडियो के अंदर काम करने वाले जो लोग थे, लैब में काम करने वाले जो लोग थे, वो भी फिर उस फ़ोटो की मदद से उस लड़की की पहचान किया करते थे और उस लड़की के पीछे जाया करते थे। और वापस से वो लैब के कर्मचारी उन लड़कियों का गलत फ़ायदा जो है वो उठाया करते थे। फिर जिस जिसके पास में वो फ़ोटो पहुँचा करती थी, वो तमाम लोग जो हैं वो उन लड़कियों को अपना शिकार बनाया करते थे। ये चेन जो है, ये लिंक वो धीरे धीरे आगे बढ़ता रहता है और बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ जाता है कि एक दिन होता क्या है कि जो लैब में काम करने वाला लड़का है, पुष् पुरुषोत्तम जैन, ये जो पुरुषोत्तम जैन है, ये लैब में काम करने वाला एक लड़का है। ये जब अपने घर पे जाता है तो देखता है कि घर के पड़ोस में एक देवेंद्र जैन नाम का लड़का रहता है। वो देवेंद्र जैन जो है वो एक मैगजीन को पढ़ रहा है जिसके अंदर आपत्तिजनक फ़ोटोज़ वो बैठा बैठा देखता रहता है। पुरुषोत्तम जैन इसको कहता है कि यार ये तो क्या है, इससे खतरनाक मेरे पास में फ़ोटोज़ है, इससे ज़बरदस्त है। देवेंद्र जैन जो है वो इससे काफ़ी प्रभावित होता है और इसे कहता है कि देखिए फ़ोटो ला के दिखाना। देवेंद्र जैन उन फ़ोटोज़ को कलेक्ट करता है, देखता है और वो बड़ा सरप्राइज़ रहता है कि यार ये क्या है, मतलब बहुत गलत काम हो रहा है। भाई इंसान के अंदर कहीं ना कहीं उसकी आत्मा जो है वो तो गवाही देती ही है। तो ये जो देवेंद्र है, ये जब उन फ़ोटोज़ को देखता है तो ये बहुत भ्रमित हो जाता है कि यार ये तो बहुत गलत है। देवेंद्र इन फ़ोटोज़ को लेकर जो है वो दैनिक नवज्योति के जो ऑनर हैं दीन बंधु चौधरी, इनके पास में पहुँचता है। दीन बंधु चौधरी जो कि अपने ईमान से ईमानदार हैं, उन्होंने इन फोटोज को देखा और यह डिसाइड किया कि फारूक चिश्ती, अनवर चिश्ती और जितने तमाम लोग हैं उन पर जो है वो कार्रवाई की जाए। लेकिन इनका दबदबा इतना, इनका दबदबा इतना कि अगर शिकायत की जाए तो पुलिस वाले इनके साथ में मिले हुए, नेता इनके साथ में मिले हुए, और ऊपर से जिस बैकग्राउंड से ये आ रहे थे वो बैकग्राउंड बड़ा मजबूत है। तो दीन बंधु चौधरी जो है उन्होंने डिसाइड किया कि मैं जो है इसको न्यूज़पेपर के अंदर पब्लिश करूँगा। जैसे ये खबर न्यूज़पेपर के अंदर पब्लिश होती है उसके बाद में लोगों को पता तो लगता है, लेकिन पुलिस वाले कोई भी इस पर कार्रवाई नहीं करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि जिस बैकग्राउंड से फारूक चिश्ती आ रहा है वो बैकग्राउंड इतना मजबूत है कि वो उसको हिला भी नहीं सकते हैं। इस खबर को जो है वो दबा दिया जाता है। दीन बंधु चौधरी इसके बाद में डिसाइड करते हैं कि यार ये मामला जो है वो ऐसे सुलझेगा नहीं, मुझे कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो बहुत सारी लड़कियाँ जो है उनकी जिंदगी जो है वो बर्बाद हो सकती है। इसीलिए दीन बंधु चौधरी ने डिसाइड किया कि वो प्रिंटिंग प्रेस के अंदर ऐसे न्यूज़पेपर को पब्लिश करेंगे, ऐसे न्यूज़पेपर की प्रिंटिंग करेंगे जिसके अंदर विथ प्रूफ फोटो के साथ में यह बता दिया जाए कि फारूक चिश्ती, अनवर चिश्ती और उनके जो दोस्त हैं, उनके जो लोग हैं, वो लड़कियों के साथ में गलत काम कर रहे हैं। रियल पिक्चर को वहाँ पर न्यूज़पेपर में प्रिंट किया गया। लड़कियों की जो फोटो थी उसको थोड़ा ब्लर कर दिया गया, जबकि जो लोग थे फारूक चिश्ती और इनके दोस्त, इनको बहुत हाईलाइट करके दिखाया। अजमेर के अंदर दंगे होना शुरू हो गए। ये जो घटना मैं आप लोगों को बता रहा हूँ ये है उन्नीस सौ इक्यानवे की घटनाएँ। शुरुआत होती है 1990 से, उन्नीस सौ इक्यानवे जो है वो इस समय आ जाता है। उन्नीस सौ बानवे आते आते आप लोगों को पता है कि एक तरफ, दूसरी तरफ जो है वो घटना चल रही थी मस्जिदों की, हिंदू मुस्लिम के बीच में डिस्प्यूट की, और वहीं दूसरी तरफ अजमेर के अंदर ये घटनाएँ चल रही हैं। तो 1992 आते आते जो दैनिक नवज्योति के जो ऑनर हैं दीनबंधु चौधरी, उन्होंने न्यूज़पेपर के अंदर ऐसी तस्वीर के साथ में इस न्यूज को पब्लिश कर दिया। जनता सड़कों पर आ गई। जनता ने जो है जाम कर दिया पूरे की पूरे अजमेर को, और ये मांग करने लगे कि फारूक चिश्ती और इनके दोस्तों को जो है वो अरेस्ट किया जाए। बहुत कोशिश होती है लेकिन फिर भी कोई पुलिस कार्रवाई नहीं होती है। दीनबंधु चौधरी जो हैं इनके बाद में एक एक्टिविस्ट और आते हैं जिनको एक खबर लगती है, और एक वहाँ का लोकल न्यूज़पेपर है लहरों की बरखा। लहरों की बरखा जो न्यूज़पेपर है, लोकल न्यूज़पेपर है, उसके ऑनर है मदन सिंह। मदन सिंह को जब यह बात पता लगती है कि यार कोई भी कार्रवाई नहीं हो रही है, दीनबंधु चौधरी जो हैं वो कुछ कर नहीं पा रहे हैं, उन्होंने बहुत कोशिश की है, तो मुझे भी एक कोशिश करनी चाहिए।
मदन सिंह ने जब इस न्यूज़पेपर के अंदर, खुद के न्यूज़पेपर में इस खबर को पब्लिश किया तो फिर मदन सिंह के ऊपर कई सारे जो है, बहुत सारे इनके ऊपर जो है वो इनको धमकियाँ मिलती हैं, इनको इनको जो है वो ख़त्म करने की धमकियाँ वगैरह मिलती है। और फिर मदन सिंह जो है एक दिन अटैक के अंदर इनके ऊपर हमला होता है और ये हॉस्पिटल के अंदर एडमिट हो जाते हैं। हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद हॉस्पिटल के बाहर इनकी सिक्योरिटी में कुछ पुलिस वाले बैठाए जाते हैं, लेकिन फिर भी उनकी मौजूदगी के अंदर इनकी गोली मारकर जो है वो हत्या कर दी जाती है। और हत्या करने का जो इल्ज़ाम है वो जाता है सवाई सिंह के ऊपर। मैं आप लोगों को बाद में बताऊँगा कि सवाई सिंह जो है वो उसका बाद में क्या होता है। तो सवाई सिंह के ऊपर मदन सिंह को मारने का जो है वो इल्ज़ाम जाता है कि मदन सिंह, ठीक है, तो मदन सिंह की हत्या जो है वो सवाई सिंह के द्वारा की गई है। ये उन्हीं में से जो है, उन्हीं बंदों में से एक था, उन्हीं के द्वारा भेजा गया था। मदन सिंह की इसमें जो है वो हत्या हो जाती है। लड़कियाँ जो है वो शिकार पर शिकार हो रही हैं, बहुत सारी लड़कियाँ शिकार हो रही हैं, लेकिन कोई खुलासे करने को तैयार नहीं है। लेकिन एक दिन ऐसा आता है 30 मई उन्नीस सौ बानवे को, जिस दिन पहली एफआईआर जो है वो दर्ज होती है। इससे पहले एफआईआर दर्ज नहीं होती क्योंकि कोई सबूत होता नहीं है। शुरुआत में 30 लड़कियाँ जो है वो तैयार होती हैं कि हम लोग जो है वो एफआईआर दर्ज करवाएँगी, लेकिन धीरे-धीरे उनकी संख्या कम होती होती केवल दो लड़कियाँ ही वहाँ पर मौजूद होती हैं, जिनके द्वारा शिकायत करने पर 30 मई उन्नीस सौ बानवे को एक एफआईआर जो है वो दर्ज होती है। जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया कि इस लेक्चर को आप कोई भी धार्मिक रिलीजन पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखेंगे, क्योंकि इसके अंदर मुस्लिम नहीं हिंदू भी शामिल है। कैलाश सोनी, हरीश दोलानी, फारूक चिश्ती। देखिए, इंसान के अंदर जो शैतान होता है वो धर्म नहीं देखता है। तो फारूक चिश्ती, इशरत अली, मोइजुल्ला उर्फ पूतन इलाहाबादी, परवेज अंसारी, पुरुषोत्तम उर्फ बबली, महेश लोदानी, अनवर चिश्ती, शंभू उर्फ माराडोना, जहूर चिश्ती, नसीम उर्फ टार्जन, इन 12 लोगों के खिलाफ जो है वो चार्जशीट दायर होती है, एफआईआर दर्ज होती है। तो ये सिलसिला फिर यहाँ से शुरू होता है कि एफआईआर दर्ज होता हो जाती है, इन लोगों के ऊपर जो है वो केस दर्ज होता है। क्या मामला यहाँ पर रुकता है? देखिए, जब इनके ऊपर केस दर्ज होता है तो फिर इनको अरेस्ट करने की बारी आती है। फारूक चिश्ती जो कि इसका मास्टरमाइंड था, इसने पागल होने का नाटक किया और पागल होने के नाटक के दौरान 1998 के अंदर ये मामला जब हाईकोर्ट में पहुँचता है तो फारूक चिश्ती जो है इसने अपने आप को पागल घोषित कर दिया और पागल घोषित करने के बाद ये वहाँ से मेडिकल लेके बरी हो जाता है। बरी मतलब कि ये जो है वो चला जाता है किसके ऊपर? पेरोल के ऊपर, कुछ समय के लिए ये बाहर चला जाता है। और आज का ये रिकॉर्ड है कि एक भी अपराधी जो है वो जेल में नहीं है, सभी जो है वो बाहर है। ये मैं आपको और बता दूँ, एक भी जो है वो अंदर नहीं है। मैंने पहले जो ज़िक्र किया था, अभी आपके सामने मदन सिंह मदन सिंह की जो हत्या सवाई सिंह ने की थी, सवाई सिंह की हत्या जो है वो मदन सिंह के दो बेटे हैं, इन दोनों बेटों ने मिलकर जो है वो सवाई सिंह की हत्या कर दी। और ये घटना कब की है? जनवरी 2023 की। जनवरी 2023 के अंदर मदन सिंह के जो बेटे हैं उन्होंने सवाई सिंह की हत्या कर दी। केस इतने लंबे चलते हैं। जो दो लड़कियाँ मैंने बताई थी जो कि एफआईआर के लिए तैयार हुई थी, उसमें से एक लड़की आज भी हाईकोर्ट के अंदर जो है वो गवाही देने के लिए आती है और ये कहती है कि मैं अब दादी बन चुकी हूँ, अब आप प्लीज़ मेरा पीछा छोड़ दीजिए, मुझे यहाँ पर गवाही देने के लिए मत बुलाइए, क्योंकि मेरा भी परिवार है। आप सोच के देखिए, जिसने गवाही दी वो तो कोर्ट में आ रहा है और जो जुल्म करने वाले थे वो तो बाहर हैं। इनमें बहुत सारे जो लोग हैं उनकी डेथ भी हो चुकी है। 2018 के अंदर एक जो व्यक्ति है उसने सरेंडर भी किया था अभी 18 के अंदर, लेकिन केस जो है वो अभी भी चल रहा है। न्याय देरी से मिलना न्याय ना मिलने के बराबर होता है। तो ये पूरा का पूरा अजमेर स्कैंडल था। इसमें जो चिश्ती संप्रदाय और उससे जुड़े लोग थे वो शामिल थे, लेकिन इसमें संप्रदाय की तो कोई गलती नहीं है। शैतान अगर किसी में जो है आ जाता है, या हम लोग कहें कि अगर वो कोई गलत काम करना चाहता है तो फिर वो कोई धर्म थोड़ी ना देखेगा, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी कहानी थी, इसको घटनाक्रम से के नजरिए से आप लोग जरूर इसको देखिएगा, है ना। और ये पूरा घटनाक्रम था। लेक्चर कैसा लगा मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एनालिसिस कैसा लगा आप लोगों को। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब आप लोग जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। और देखिए ये फिल्म जो रिलीज हो रही है फोर्टीन ऑफ जुलाई को, इस पर बैन की मांग की जा रही है। सही है कि गलत है उसको हम लोग डिसाइड करने वाले नहीं हैं। बस बात यह है कि समाज, जिस समाज में आप लोग रहते हैं वहां पर बच्चों को शिक्षा जो है, एजुकेशन, वो इस नजरिए से दी जाए कि कभी भी उनके साथ भी कोई गलत काम हो तो वो खुलकर जो है वो अपने घर में बता सकें। आज आ, जो है आलम यह है कि जो लड़कियाँ शिकार हुई थी उनके बहुत सारे पेरेंट्स जो हैं वो स्टेट छोड़कर चले गए हैं, बाहर चले गए हैं। एक आरोपी जो कि अमेरिका में रहता है, लेकिन सोचकर देखिए कि जिन परिवारों के ऊपर ये बीतती है उन परिवारों को क्या हाल हुआ होगा। छह लड़कियाँ जिन्होंने सुसाइड किया उनका आखिरकार कौन जिम्मेदार है, ठीक है। जबकि सुसाइड किनको करना चाहिए था? इनको करना चाहिए था जो कि इसके अंदर यहाँ पर आरोपी थे, जबकि सुसाइड किसने किया? उन लड़कियों ने किया, ठीक है। तो ये था पूरा घटनाक्रम। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि लेक्चर आप लोग कैसा लगा। आप लोग बैच जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं प्रहार, आपको 70% फ्लैट और 25% जो है वो एक्स्ट्रा डिस्काउंट अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।